नमस्कार, news4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। नए साल में इंडिया अलायंस के लोगों में अब फिर से एक बार कन्वेनर बनाने के लिए जो है चर्चाएं शुरू हो गई है और नए साल में इस बार जो सबसे पहला नाम इंडिया अलायंस की तरफ से रखा गया है वो है bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar का। लेकिन आखिरकार Nitish Kumar का नाम सामने रखने की क्या वजह है, क्या है इस खबर की पूरी इनसाइड स्टोरी, आइए आपको बताएंगे इस वीडियो में। नए साल में इंडिया गठबंधन के संयोजक को लेकर फिर से चर्चा तेज हो गई है। अब खबर है कि गठबंधन के नेता Nitish Kumar को संयोजक की जिम्मेदारी सौंपने पर विचार कर रहे हैं और इसे लेकर जल्द ही वर्चुअल मीटिंग भी हो सकती है। दरअसल विपक्षी इंडिया गठबंधन में एक संयोजक की बात उठती रही है। दिल्ली में हुई गठबंधन की चौथी बैठक से पहले भी शिवसेना यूबीटी ने अपने मुखपत्र सामना के जरिए एक संयोजक की जरूरत पर जोर देते हुए कहा था कि रथ तैयार है, घोड़े तैयार है, लेकिन सारथी कौन है। bihar में महागठबंधन सरकार का नेतृत्व कर रहे जनता दल यूनाइटेड में नेतृत्व परिवर्तन के बाद अब गठबंधन की गाड़ी संयोजक चुनने की दिशा में बढ़ती दिख रही है। JDU सूत्रों के मुताबिक bihar के मुख्यमंत्री और विपक्षी दलों को एकजुट कर इंडिया गठबंधन के मंच पर लाने में अहम भूमिका निभाने वाले Nitish Kumar को संयोजक बनाने पर गठबंधन में विचार चल रहा है। इसे लेकर इंडिया गठबंधन में शामिल घटक दलों के प्रमुख नेता Nitish Kumar के साथ जल्द ही बातचीत कर सकते हैं। वहीं JDU सूत्रों की माने तो CM nitish kumar के साथ इंडिया गठबंधन के नेताओं की वर्चुअल मीटिंग जल्द हो सकती है। बता दें, JDU प्रवक्ता नीरज कुमार ने bihar के सीएम को इंडिया गठबंधन का संयोजक बनाए जाने की चर्चा पर कहा है कि Nitish Kumar इस गठबंधन के सूत्रधार हैं। उन्होंने कहा कि इंडिया गठबंधन की सुस्ती पर भी Nitish Kumar ने चिंता जताई थी। Nitish Kumar का कद राष्ट्रीय राजनीति में बड़ा है। नीरज कुमार ने कहा कि JDU के भले ही केवल 45 विधायक है, लेकिन इस पार्टी के नेता का कद बहुत बड़ा है। बता दें कि JDU प्रवक्ता ने साथ ही ये भी कहा कि Nitish Kumar को किसी पद की आकांक्षा नहीं है। उन्होंने आगे कहा कि Nitish Kumar के बड़े कद को हमारे सहयोगी भी मानते हैं और विरोधी भी। हालांकि Nitish Kumar को संयोजक बनाए जाने को लेकर किसी बैठक या उसके एजेंडे के बारे में जानकारी से इनकार किया। उन्होंने Nitish Kumar के JDU अध्यक्ष बनने पर प्रसन्नता व्यक्त करते हुए कहा कि सीएम ने जब जब पार्टी अध्यक्ष की जिम्मेदारी उठाई है, नेताओं और कार्यकर्ताओं में ऊर्जा का संचार हुआ है। नीरज कुमार ने यह भी कहा है कि Nitish Kumar के JDU अध्यक्ष बन जाने से सहयोगी दलों में भी विश्वास बढ़ता है, क्योंकि संवाद सीधा होता है। गौरतलब है कि JDU अध्यक्ष पद से ललन सिंह की विदाई और Nitish Kumar के खुद अध्यक्ष पद संभालने के बाद Nitish Kumar को लेकर हलचल बढ़ गई है।
इसे एक तरह से इंडिया गठबंधन पर संयोजक के लिए प्रेशर पॉलिटिक्स से जोड़कर भी देखा जा रहा है। देखिए, जहां इंडिया अलायंस के लिए Nitish Kumar का संयोजक बनना कहीं दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा था, तो वहीं अब सियासी गलियारों में अब ये चर्चा का विषय बन गया है कि Nitish Kumar को ही अब इंडिया अलायंस का कन्वेनर यानी कि संयोजक बनाया जा सकता है। आपकी इस वीडियो पर क्या राय है हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहें News4Nation।